कृपया लक्ष द्या। जयपुर वाया कोटा। कृपया ध्यान आपो अहमदाबाद।
दिल्ली में आपका स्वागत।
लखनऊ जंक्शन।
ನಿಲ್ದಾಣದ ಕಡೆಗೆ ಹೊರಟಿರುವ ರೈಲು
Hyderabad superfast express.
ಪರವರ್ತಿ ಸ್ಟೇಷನ್ नेताजी भवन।
कृपया ध्यान दियो।
एक टाइम पे लग रहा था कि इस रिकॉर्ड ब्रेकिंग Match में एक और रिकॉर्ड ना टूट जाए of the best chase ever, पर बहुत मुश्किल। जब आप 277 बनाए हो पहले टीम ने, तो उसके बाद अच्छी शुरुआत के बाद 10 ओवर मार्क पे भी नेक एंड नेक रहे हैं मुंबई इंडियंस हैदराबाद के साथ, पर अंत में जो लक्ष्य था वो कुछ ज़्यादा ही विशाल, काफ़ी पास तक पहुंचे, पर फिर भी दो अंक जो हैं वो हैदराबाद के। मुंबई 246 फॉर 5 20 ओवर में तिलक वर्मा ने अच्छे रन बनाए, साथ में टिम डेविड ने भी अंत में किया, ईशान किशन ने पावर प्ले में रन बनाए, पर 270 का लक्ष्य जो है बहुत ऊंचा होता है। रिकॉर्ड ब्रेकिंग हैदराबाद की बैटिंग परफॉर्मेंस आज हैदराबाद में। आप देख रहे हैं Cricbuzz Live, मैं हूं Gaurav Kapur, मेरे साथ Virender Sehwag और Manoj Tiwary. तो दो चीज़ें हुई हैं, एक सबसे पहले जो एक रिवाज है कि होम टीम Match जीतती जा रही है, वो रिवाज नहीं टूटा, वो रिवाज अभी भी रहा है। फिर एक और रिवाज था कि Virender Sehwag की एक भी प्रेडिक्शन राइट नहीं आ रही, पर वो टूट गया है और इनकी पहली गेस प्रेडिक्शन आज एब्सोल्युटली ऑन द डॉट हुई। कैसा लग रहा है आपको?
बहुत ही बढ़िया लग रहा है। छह दिन के बाद सातवें दिन सूर्योदय हुआ है मेरा।
<laughs> इन्होंने कहा था पावर प्ले में 75 बनेंगे और 76 बने, तो यानी कि ये जीत गए हमारी गेसिंग की गेम। पर एक बात बताऊंगा, जब मैं 76 बने थे पावर प्ले में,
लास्ट बॉल मिस कर दी तिलक वर्मा ने, वरना वो अस्सी पे होते।
जो मेरी थी गेस, पर छह हमारे बीच में ही रहता।
बिल्कुल,
पर जो खेले हैं ये आज पावर प्ले में भी, 10 ओवर मार्क तक भी, ये गलत नहीं होगा कहना कि 12-13 ओवर मार्क तक लग रहा था कि शायद मुंबई कर भी ले,
बराबर थे। आई थिंक तेरह ओवर तक वो चौदह रन प्रति ओवर थे। एक बार जब मैं बीच में Match देख रहे थे तो चौदह दशमलव तीन आठ पे उनका करंट रन रेट था और रिक्वायर रन रेट तेरह दशमलव चार सात ऐसा कुछ तो चल रहा था।
तो बढ़ा दिया था उन्होंने ऐसे
लेकिन फिर वो भुवी का एक ओवर आया जिसमें पाँच रन गए, फिर पैट्स क्यूमिंस ने एक ओवर डाला जिसमें तीन रन गए और तीन अट्ठारह डॉट अट्ठारह बॉलों में कोई चौका छक्का नहीं लगा, तो वहाँ से Match हैदराबाद की तरफ चला गया।
जी। या
वरना एक समय तो ऐसा लग रहा था अगर ये इसी रन रेट पे बनाते रहे तो शायद पॉसिबल है पहुंच जाएंगे वहाँ तक।
थर्टींथ ओवर था जो भुवनेश्वर कुमार ने डाला, ऐसा लग रहा था कि एक तरफ नदी बह रही थी और उन्होंने बिल्कुल मुंह ही मोड़ दिया उसका।
एकदम। और जिस तरह से आ, आज बल्लेबाजी देखने को मिली है, मतलब कमाल की बैट्समैनशिप दोनों तरफ से आ, देखने को मिली है। और आज मुंबई इंडियंस Match हारे हैं, लेकिन मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक तौर से ये Match जीते हैं, क्योंकि इतना रन चेस तो होता ही नहीं है कभी, क्योंकि एक दो बॉलर तो वो भी अनुभवी अंतर्राष्ट्रीय बॉलर्स हैं जो आके अच्छा करेंगे, ये अपेक्षा रखे थे हम लोग, तो वही हुआ।
या
अंत में पैट कमिंग्स आज कप्तानी डिलीवरी करके दिखाई, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाई। पिछले Match में वो नहीं आए थे क्रूशियल ओवर्स में जहां दबाव ज़्यादा था, लेकिन आज अपने आप को बैक करके आए, पावर प्ले में भी आए और बाद में भी आए, जब आके उन्होंने अच्छी डाली। भुवनेश्वर कुमार की आंकड़े अगर आप देखें तो अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन वो तेरहवा ओवर जो उन्होंने आगे पाँच रन दिया, वो Match का रुख वहाँ से बदला। लेकिन
बिल्कुल, क्योंकि कई बारी हम हमेशा बात करते हैं वीरू कि जो आंकड़े हैं वो पूरी कहानी नहीं बताते आपको, क्योंकि जो कॉन्टेक्स्ट लगना होता है कि किस समय पे क्या हुआ। अभी आप देखेंगे भुवनेश्वर कुमार, आप कहेंगे भाई ये तो पचास का आंकड़ा लगा हुआ है यहाँ पे, पर उन्होंने बिल्कुल रुख बदला Match का, वो एक ओवर डाल के।
नहीं देखिए, जो जब आप टीम के साथ होते हो तब आप इन आंकड़ों पे नज़र नहीं डालते, तब आपको पता होता है कि ठीक है यार उसने पचास रन खाए, लेकिन मेरा Match में वापसी कराई है एक उस एक ओवर ने, क्योंकि मार तो पड़ ही रही थी सबको, ऐसा नहीं कि कोई किसी ने छः रन पे इकोनॉमी रेट पे ख़त्म किया हो।
या बिल्कुल। या
तो वो भुवनेश्वर कुमार को सब जानते हैं कि भाई वो एक्सपीरियंस गेंदबाज हैं, और ये और उनाटकट ही तो थे अनुभवी जिन्होंने 275 वाला Match किया और पैंसठ वाला Match किया हुआ है, तो एक्सपीरियंस होल्डर है ये।
बिल्कुल, ये जब जो जो इनफैक्ट क्रिस गेल वाला Match था जहां उन्होंने 175 मारे थे, ये दोनों उस Match में थे। जयदेव उनडकट उस वक्त डगआउट में बैठे थे क्योंकि वो क्रिस गेल की टीम में ही थे, पर भुवनेश्वर कुमार ने जहां पे दो सौ पैंसठ रन लगे थे, उन्होंने चार ओवर 24 रन के लिए डाले थे उस टाइम पे।
क्योंकि वो पहले गेंदबाजी कर रहे थे और पहले गेंदबाजी करते हुए क्रिस गेल ने आराम से खेला था पावर प्ले कि चलो भुवने भुवनेश को आउट होता हूँ, दो ओवर देख लेता हूँ, तो वो वो देखने में दो ओवर निकल गए थे।
या या
यहाँ पर बाद में गेंदबाजी कर रहे थे और यहाँ अपने सब सबने सबने भुवनेश्वर कुमार को देखा हुआ था, खासकर ईशान किशन ने जो उनको मारा है पहले ओवर में, तो उन्होंने देखा हुआ था।
या
तो भुवनेश्वर कुमार का एक्चुअली वो एक ओवर, फिर उसका पैट कमिंस का एक ओवर, वहाँ से गेम इनकी तरफ गया है हैदराबाद में। वरना तब तक तो मुझे भी ऐसा लग रहा था कि क्या यार चेज हो जाएंगे, और ऐसा हुआ है।
या
एक दिवसीय Match में, एक दिवसीय Match में ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया ने बनाए थे 434 और वो चेज किए थे साउथ अफ्रीका ने,
या या चार सौ अड़तीस पे पहुंचे या
वो आया तो वो पहली बार ही बने थे उस समय, ये समझ लो इतने रन जो चेज हुए।
या
तो आज भी पॉसिबिलिटी थी, होगा ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट में कभी ना कभी होगा कि ढाई सौ या 270 कोई टीम बनाएगी और वो चेज होते हुए नजर आएंगे।
या पर और आज लग भी रहा था इनफैक्ट मनोज, जब Hardik Pandya आए बैटिंग करने के लिए, सही समय पे भी आए बैटिंग करने के लिए, एक आध बड़ी हिट भी मारी, पर उसके बाद ये जो ओवर था एक पैट कमिंस का, एक भुवी का, उसमें ये और टिम डेविड फंस गए। पहले तिलक वर्मा फंसे, वो आउट हुए, फिर टिम डेविड और Hardik Pandya भी जो दो इतने बड़े हार्ड हिटर्स हैं, और आस्किंग रेट भी आप कहाँ पे मुश्किल नहीं है। तो ये कॉन्टेक्स्ट जब आप देखें तो ये दो ओवर सोने के भाव फिर हो जाते हैं।
एकदम। और आज के दिन में सोने के भाव वैसे भी सत्तर सत्तर हज़ार रुपये पर ग्राम गया हुआ है मेरे ख्याल से।
<laughs> अच्छा, हमें तो पता ही नहीं है।
तो <laughs> मुझे पता है। <laughs> अभी अभी नहीं, अभी बीवी एक गिफ्ट मांगी थी ना, इसलिए मुझे पता करना पड़ा था कि कितना खर्चा होने वाला है।
हाँ, आपको तो पता होगी, आप तो पॉलिटिक्स में हैं।
लेकिन
ये जोक जो है ना, इस जोक को सोने में तोल दो, मजा आ गया।
लेकिन आज अगर आप देखें मुंबई के बल्लेबाजों की स्ट्राइक रेट्स अगर देखें, Hardik Pandya एक बहुत बड़े खिलाड़ी हैं, बहुत अच्छा हिट्स लगाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी अगर स्ट्राइक रेट देखें 120 में जाके सिमट गई। वहाँ पे बॉलिंग बहुत अच्छी हुई थी।
या
मेरे को जो खली एक दो शॉट देख के उनका back of length short ball जब बॉलर कर रहे थे इनको, तो वो ना शॉट नीचे की तरफ मार रहे थे।
या
जनरली जब आस्किंग रेट 14-15 के तरफ होता है और इतने बड़े बल्लेबाज रह चुके हैं, हिटर अच्छे रह चुके हैं, तो मैं देखना चाहता था कि एटलीस्ट उसको छक्के के लिए वो देखे वहाँ, क्योंकि वहाँ डॉट बॉल या नीचे मार के एक दो लेने का या चौका भी लेने का वो सिचुएशन था नहीं।
हम्म हम्म
तो वो थोड़ा सा दो बार मुझे खली कि क्यों ऐसा खेल रहा है। इससे यही पता लग रहा है कि अभी अच्छे लय में नहीं है। पिछले Match में ने उन्होंने मारा, Match लाया, लेकिन आउट हो गए। अक्सर देखा जाता है कि ये Match निकाल के देते हैं टीम को, लेकिन ये छोड़ के बाकी अब जितना कर सकते थे बाकी बल्लेबाजों ने किया।
या
मनोवैज्ञानिक तौर से रोमारियो लास्ट में जो आए, ये भी ऐड ही हुआ, प्लस ही हुआ, क्योंकि ब्रेविस आके शायद हो सकता स्ट्रगल करते, लेकिन ये दो चौका एक छक्का मार के अपना एक इनिंग्स दिखा के गए कि भाई ऐसा सिचुएशन दोबारा है तो मैं हूँ, रेडी हूँ।
या स्कोर कार्ड देखें अगर हम तो उसमें आपको पता चलेगा हम क्या बात कर रहे हैं कि कैसी बल्लेबाजी हुई। इनफैक्ट एक ही गियर था आज तो, मतलब अगर आप 277 के पीछे भाग रहे हैं तो आपको टॉप गियर में ही भागना है। आप न्यूट्रल में अगर आप सेकंड गियर में भी चलाएंगे तो रिवर्स के बराबर है वो, ठीक है। तो इसीलिए आप देखिए ऊपर रोहित शर्मा 12 बॉल 26, ईशान किशन 13 बॉल 34, फिर उसके बाद नमन धीर की भी 14 बॉल 30, फिर तिलक वर्मा ने बहुत अच्छी बल्लेबाजी करी आज, चौंसठ रन बनाए चौंतीस गेंदों में। और इसीलिए वहाँ पे देखें Hardik Pandya का जो लग रहा है थोड़ा सा जो कहते हैं सोर थम जो निकल रहा है बाहर, पर टिम डेविड उन्होंने भी अच्छी बल्लेबाजी, तो आज सब सब गए हैं। एक तो ये लक्ष्य कुछ ज़्यादा ही बड़ा था, पर देखिए अगर 250 भी मुश्किल होते हैं बनने, अगर 250 बने होते आज ये निकाल लेते Match.
बिल्कुल, और यही तो है मज़ा इस खेल का कि अगर आप 270 75 या तो आप सवा सौ डेढ़ सौ पहला आउट हो जाओगे या आप उसके पास जाओगे स्कोर के पास गए हैं ढाई सौ तक, ढाई सौ तक पहुंचाए हैं, तो मेरे ख्याल से कोशिश बहुत बढ़िया थी।
या
अब यही है कि वो दो ओवर में अगर दस दस रन भी आए होते तो हारते तो और कम से, लेकिन वो मज़ा आता लास्ट ओवर में चाहिए होते पच्चीस रन और फिर देखते कौन डाल रहा है, तो वो मुकाबला मज़ा आता देखने में।
या।
बट लास्ट ओवर में कुछ ज़्यादा ही रन छूट गए थे, तो इसलिए मार्कंडे को डाला। बट मैं मैं अगर उधर हैदराबाद में होता तो मैं उमरान मलिक को कराता, देखता तो सही कैसे दबाव में डालते, रन तो बहुत हैं, तो मैं हारूंगा तो नहीं वहाँ से, लेकिन उमरान मलिक को भी तो एक्सपीरियंस देता मैं कि भाई अगर ज़रूरत पड़े तो क्या ये डाल सकते हैं, क्या अगले Match में खिला सकते हैं।
या या या
मार्कंडे तो डाल ही देंगे, तो वो एक देखना चाहता था मैं।
बड़े रिकॉर्ड टूटे आज Match में। जब हमने पिच देखी थी और वीरू ने कहा था कि पिच गंजी है, तो
नहीं, मैंने कहा था ऐसी है जैसा हमारे ये फ्लोर है।
फ्लोरिंग है,
<laughs> ये फ्लोर, हाँ ऐसी ऐसी है।
ऐसी वाली है, खोखली अंदर से, और ऐसी ही निकली। और जब Match शुरू हुआ था उसके पहले शो में मैंने कहा था कि सारे जो बॉलर हैं वो ना अपने रेज्यूमे पर चेंज कर देंगे, बॉलर से ना स्पेक्टेटर लिख देंगे। अब रेज्यूमे छोड़े, अब सारे बॉलर कह रहे हैं कि बायोडेटा साइड पे करो, क्या करूं मैं, जॉब छोड़ दूं? <laughs> बॉलर कह रहे हैं क्या करूं मैं, मनोज वो क्या रहा है ये भाई,
नहीं, मुझे ऐसा लग रहा है इस बार इस बार IPL खत्म होते होते ना मेरे मेरे ख्याल से पिटीशन सब कोई मिल के फाइल करने वाले हैं कि
साढ़े चार सौ रन पड़े आज, सवा पांच सौ, सॉरी क्या कह रहा हूं मैं, सवा पांच, सवा पांच सौ रन, हाँ सॉरी आप कह रहे थे पिटिशन,
सवा पाँच सौ रन। सारे वो पिटीशन पिटीशन फाइल करने वाले हैं कि भाई अगर ऐसा विकेट बनेगा तो हम भाई नहीं खेलेंगे, पहले से रेजिग्नेशन लेके बैठते हैं।
हाँ।
ये दो दो बाउंसर का जो नियम अभी लागू हुआ था, ऐसा लगा था कि बॉलर के पक्ष में जा रहा है, लेकिन ये तो विपरीत हो रहा है, उस पर और ज़्यादा मार पड़ रही है।
ये या या
तो कहीं ना कहीं रेजिग्नेशन लेटर लेके शायद रहे रेडी रहे। एक हिस्सा बहुत पुराना, पाजी अगर अनुमति दे, एक हिस्सा अपना हमारे
हाँ बिल्कुल।
किससे तो अच्छे लगते हैं।
हमारे पुराने खिलाड़ी हुए करते थे बहुत पहले के, मतलब पाजी के भी नहीं, पाजी के भी पहले एक भारतीय खिलाड़ी हैं जिनका स्टोरी बचपन से सुन के बड़े हो रहे हैं कि उनका जब नाम आया ना, India वेस्ट इंडीज टूर पे थे वो खिलाड़ी, हाँ, तो उनका ना अचानक से नाम आ गया कि आप खेल रहे हो, तो वो हडल में बोलता है वाई मी, वाई मी, क्योंकि वो डर गए थे, मतलब वो वेस्ट इंडीज फास्ट बॉलर्स को खेलने से डर गए थे, बाथरूम में चले गए थे, बाद में आके बोलता है मैं खेल रहा हूँ, वाई मी।
उत्पल चटर्जी, अच्छा।
तो ऐसा लग रहा है आने वाले टाइम में IPL में भी ऐसे होने वाला है,
मैंने क्या किया?
बॉलर कहेंगे वाई मी।
वाई मी, ऐसा विकेट मिल गया तो वाई मी।
ओ
वो फेमस क्रिकेटर है पाजी, इसलिए हंस रहे क्योंकि पाजी को पता है कौन है वो।
ओहो, मुझे
सनी भाई ने बड़ी बार ये कहानी सुनाई है हमें।
हाँ एक दो नाम आ रहे मेरे जहन में। अगर आप लोग कोई यूपीआई वगैरह पेमेंट करते तो मैं आपको बता सकता हूँ कौन है। फ्री में नहीं बताऊंगा, नॉटी फ्री में नहीं बताएंगे। पर हाँ ये बात तो है कि बच्चन साहब का एक पुराना डायलॉग है ना, मैं जब घर से निकलता हूँ तो सर पे कफन और जेब में इस्तीफा लेके निकलता हूँ। <laughs> तो ये कुछ ऐसा ही हो रहा है यहाँ पे। बॉलर अगर ऐसी पिच बनेगी ना पाँच सौ सवा पाँच सौ वाली, तो बॉलर जेब में इस्तीफा लेके घूमेंगे।
नहीं भाई, अगर मैं पैट कमिंस हूँ तो मैं खुशी खुशी है, मैं चार में सत्तर देने को तैयार हूँ।
हाँ।
बैंक बैलेंस तो बढ़ रहा है, क्या हुआ, रन भी बढ़वा लूंगा, <laughs> रन भी बढ़वा लूंगा, बैंक बैलेंस भी बढ़ रहा है, रन भी बढ़ रहे हैं, क्या है, पच्चीस करोड़ चौबीस करोड़ में बिके हैं ना वो।
सही बात है, वैसे ये भी सही बात है। हाँ वो 20 में और मिच स्टार्क 25 में।
पैट पैट बीस करोड़ बीस करोड़ बीस करोड़। पच्चीस। मतलब ऑस्ट्रेलियंस ही ले जा रहे हैं सारा करोड़ सब उधर ही जा रहा है।
हाँ
हाँ मिलना चाहिए एक्चुअली ज़्यादा सबसे ज़्यादा बुमराह को।
बिल्कुल।
इस पे हम लोग लड़ेंगे बाहर से पाजी कि अगर कोई सबसे ज़्यादा आप नहीं आप नहीं।
नहीं, मैं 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 मुंबई के खिलाफ नहीं कर सकता कुछ भी।
<laughs> हम लोग हम लोग कह रहे हैं कि भाई देखो हमारी तरफ ना दस परसेंट कमीशन आ रहा है ना कुछ, जिसको जो मिल रहा है खुश रहे। हम तो कहते हैं ज्यादा मिले, ठीक है, सबको ज्यादा मिले, हमको भी ज्यादा मिले।
मैं तो मैं तो
सोना सत्तर हजार रुपए तोला हो गया भाई,
<laughs> मैं तो अपने बढ़वाने की कोशिश कर रहा हूँ।
हम सिर्फ अपने ही करेंगे। आज भाई गेंदबाजों को कुछ बढ़वाने की जरूरत नहीं थी, वैसे ही बढ़े हुए थे नंबर उन सबके। और आज पहली बार एक्चुअली पहला Match है जो 500 से ज्यादा रन गए हैं, या 500 प्लस रन एक Match में पहली बार गए हैं। अब पता नहीं ऐसी पिच दोबारा देखने को मिलेगी या नहीं, पर राशिद खान ने कहा था मेरे को एक बार मेरे शो पे, कहते कि जब कहता मैं हैदराबाद के क्यूरेटर को जाके बोलता हूँ कि भाई ये क्या बना रहे हो आप, कुछ ये क्या कर रहे हो, कहते नहीं वो जनता है ना वो चौके छक्के देखने आती है। कहते वो तो ठीक है पर ऐसी पिच बनाओगे तो हम नहीं आएंगे देखने। <laughs> हम कह रहे हम, हम क्या हम नहीं आने वाले, तो ऐसे ही हो जाएगा बस कुछ ऐसा ही। पर तो ये दिखानी आपको Match समरी एक बार दिखा दें। मुंबई ने टॉस जीता था और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया था और उसके बाद 20 ओवर के लिए काफ़ी आंसू भी बहाए थे उन्होंने इस डिसीजन, इस निर्णय के बाद, क्योंकि हैदराबाद ने रिकॉर्ड तोड़ा, highest score in history of IPL. IPL के इतिहास में सबसे विशाल स्कोर जो है ये बनाया है इन्होंने, 277 रन, तीन विकेट के नुकसान पे बड़े रन मारे सबने, क्लासन ने, अभिषेक शर्मा, ट्रेविस हेड ने रिकॉर्ड तोड़ा, बनाया इन्होंने 16 गेंदों में 50 रन। उसके तुरंत बाद मतलब 20 मिनट बाद ही अभिषेक शर्मा ने उनका रिकॉर्ड तोड़ दिया और 14 गेंदों में बनाया 50,
सोलह, चौदह में अठारह और सोलह,
अठारह और 16, 18 में ट्रेविस हेड थे और 16 में अभिषेक शर्मा, थैंक यू. और नहीं फोर करेक्ट था, 16 एंड 14, ट्रेविस हेड 16।
क्योंकि युवराज नहीं तो युवराज सिंह ने भी तो सोलह चौदह गेंदों में बनाया है।
हाँ
हम यही तो चर्चा कर रहे थे।
आपने बिल्कुल सही बोला है, मैंने गलत बोला है, डायरेक्टर ने गलत बोला है, डायरेक्टर ने ठीक बोला है। <laughs> वापिस आओ, इधर आओ, इधर आओ, ठीक है। अब मैं बताता हूं आपको क्या हुआ है, काटो काटो इसको। ट्रेविस हेड 18 बॉल, अभिषेक शर्मा 16 बॉल, बात फाइनल, ठीक है।
युवराज सिंह चौदह बॉल,
शटर डाउन, ताला फेंको चाबी, ठीक है।
हाँ, क्योंकि मैंने कहा युवराज सिंह का रिकॉर्ड नहीं टूटा, युवराज सिंह ने चौदह बॉल में छह छक्के जब मारा।
नहीं नहीं उन्होंने नहीं तोड़ा या तो 18 और 16,
हाँ, मुश्किल है, उनका रिकॉर्ड टूटा है बट यहाँ नहीं टूटा, किसी और ने किसी और फॉर्मेट में नहीं, जब एशियन गेम्स के लिए गए।
हाँ कुछ I think Rwanda, Papua New Guinea किसी एक टीम ने तोड़ा था ये।
हाँ, नहीं नहीं, नेपाल के किसी खिलाड़ी ने
हाँ करेक्ट करेक्ट करेक्ट, वही मैंने कह रहा था कोई
आठ छक्के मारे उन्होंने आठ गेंदों में।
या पर आज की, सॉरी नहीं वापस आओ वापस आओ, <laughs> आज की आज की बात करते हैं।
दो सौ सतहत्तर बनाए थे उन्होंने और उसके बाद मुंबई निकली जब बल्लेबाजी करने के लिए तो पावर प्ले भी अच्छा रहा, दस ओवर तक, बारह ओवर तक अच्छा जा रहे थे, लग रहा था कि शायद ये आज दो अंक छीन लेंगे, पर अफसोस अंत में लक्ष्य बहुत बड़ा था और एक अच्छा ओवर डलना था तो दला, एक भुवी का दला, एक पैट कमिंस का दला, उसके चलते फिर बहुत मुश्किल हो गई मुंबई के लिए। चलिए तो इसी से हैदराबाद के हुए दो अंक, आइए अंक तालिका पर एक नजर डालते हैं और देखें कौन बैठा है कहाँ भैया। अब हैदराबाद ने एक Match जीत लिया है तो वो चले गए हैं ऊपर, मुंबई अब नीचे है। देखिए आज नेट रन रेट को भी थोड़ा बहुत झटका लगा है क्योंकि बड़ा झटका लग सकता था, तो खैर उसको तो कम किया उन्होंने, ये इतना बड़ा ब्लो नहीं है उनके लिए। पर या अब कहानी ये है कि दो Match वो खेल चुके हैं, एक भी अंक उनको नहीं मिला। पर अभी भी मैं ये कहूँगा उनके फैंस को कि भाई ऐसा भी करती है मुंबई, पहले एक नहीं पहले दो, कभी कभी तीन Match भी हार जाती है, पांच हार के भी जीती है, बिल्कुल ट्रॉफी जीती है पहले पांच Match हारने के बाद, उसके बाद लगातार Match जीते हैं।
पांच ये चैंपियन बनी है जी।
तो आप मुंबई के फैन हैं, आपको पता नहीं कि ये सब ज़रूरत तो है नहीं, तो इसीलिए देखिए नया नया सेटअप है, थोड़ा टाइम लगेगा, सपोर्ट करते रहिए।
नहीं नहीं, सेटअप पुराना है, नया कप्तान है।
तो वो नया हो गया ना सेटअप,
<laughs>
है ना, पूरा सेटअप ही नया हो गया।
बट बट आपको घबराना नहीं है क्योंकि अगला गेम होम गेम है।
आपको घबराना नहीं है, अगला होम गेम है।
हाँ, और अभी तक रिकॉर्ड कायम है होम गेम का, कहीं ना यही ट्रेंड तोड़े फिर।
ओ नो, जैसे कि आज आपने रिवाज
ओ यस,
नहीं आज <laughs>
तोड़ा, कहीं वो ना रिवाज तोड़ दे यहाँ पे। ओ नो, आइए तो आ, हम अब देखते हैं अगला Match कौन सा है भाई। आ, एक ये भी रिवाज है अभी, देखिए आपकी टीम जो है, आपके शहर की टीम, कलकत्ते की टीम नाइट राइडर, वो जा रहे हैं बेंगलोर गेम खेलने के लिए।
कलकत्ता,
ये Match परसों है। अब आप पूछ रहे होंगे कि हम परसों के Match की बात क्यों कर रहे हैं, राइट?
क्योंकि कल हमारा हॉलिडे है ना, गस्टेड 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 हॉलिडे।
कल छुट्टी है, कल हिंदी का शो है ही नहीं, ठीक है, <laughs> गजेटेड हॉलिडे है कल। तो इस Match पर एक नजर डालते हैं। देखिए बैंगलोर भी जो है खुश हैं क्योंकि जो पिछला Match जो जीता है उन्होंने अच्छा Match जीता है वहां पे, तो इनके भी जो हौसले। और और जब चिन्ना स्वामी में जो खेलते हैं तो वो सी ऑफ रेड, जो लाल समुंदर हो जाता है वहां पे। मतलब मैं जानता हूं कि कोलकाता के लिए भी काफ़ी सपोर्ट है, केकेआर की भी बड़ी एक्साइटिंग टीम है, पर चिन्ना स्वामी में तो किसी और के लिए नहीं बजनी ताली।
नहीं, RCB के ना दो रूप है, एक तो वो जब घर पे खेलते हैं तो अलग दिखते हैं और अवे खेलते हैं तो अलग ही दिखते हैं। क्योंकि चेन्नई में जिस तरह से परफॉर्मेंस दी थी चेन्नई के सामने, ऐसा लगा कि फिर से वही हाल होने वाला है RCB का। मतलब आशा तो बड़ा है लेकिन ट्रॉफी नहीं फिर पहुंच पाएंगे। लेकिन फिर दोबारा कमबैक जिस तरह से उन्होंने दिखाए बैंगलोर में, कमाल की परफॉर्मेंस रही, विराट के बल्ले से रन भी आई, उसके बाद बड़े स्टेटमेंट भी आए उनके तरफ से। अब Match तो बहुत तगड़ा होने वाला है, बट एक चीज़ की गारंटी है, एंटरटेनमेंट होना ही है, क्योंकि Virat Kohli है एक तरफ और एक तरफ बस।
या गौतम गंभीर। <laughs> माम, मामला है गंभीर।
<laughs> इंटर एंटरटेनमेंट गारंटी।
टीमों की तरफ एक नजर डालते हैं। आ, भाई जो टीम लानी पहले ले आओ, कोई बात नहीं, हमारे रेडी हैं हम लोग। चलो बैंगलोर की टीम, आ, ये मेजबान टीम दिखा देते हैं आपको। आ, इसमें भी आप कोई मतलब बदलाव तो नहीं देखते इस टीम में? आ, दोनों तरफ अगर देखें, बल्लेबाजी भी करें गेंदबाजी भी करें, सेट लग रही है टीम, और जीती हुई टीम तो वैसे भी आप ज़्यादा चेंज नहीं करते।
मुझे लगता नहीं है कोई बदलाव की उम्मीद है, बाकी पता नहीं, वो RCB है, कई बार वो फोर्स चेंज हो जाता है कि कोई बीमार हो गया है, किसी को इंजर्ड हो गया तो ही शायद कोई आया, अदरवाइज तो अभी दो Match हुए हैं, दो में एक जीते एक हारे, पिछला Match अच्छा था, तो मुझे लगता नहीं।
या या एक ही अगर आप मतलब अल्जारी जोसेफ का पहला Match ठीक नहीं किया था, दूसरा वाला ठीक गया।
अच्छा हाँ, दूसरा वाला अच्छा गया था उनका। सिर्फ एक मतलब एक जगह है जहाँ पे देख सकते हैं, मेरे ख्याल से वो लोग चेंज नहीं करना चाहेंगे, लेकिन रजत पटीदार का जो अभी लय चल रहा है ना, थोड़ी सी हल्का चल रहा है, शायद वो जगह प्रभु देसाई को दे के देख सकते हैं, क्योंकि वैसे भी कैमरन ग्रीन को लास्ट Match में तीन नंबर भेजा गया था, तो मेरे ख्याल से अगर वो पार्टनरशिप चलने लगी तो क्या पता फिर पावर हिटर प्रभु देसाई पहले आके प्रमाण किए हैं शायद।
या मैं एक्चुअली थोड़ा सा सरप्राइज यहाँ पे था क्योंकि रीस टॉपली ने पिछले सीजन इनके लिए अच्छा किया था और वो आपको लेफ्ट आर्म वाला एंगल भी देते हैं, तो उनके आगे अल्जारी को खिलाया उन्होंने, पर रीस टॉपली ने भी अच्छा किया उनके लिए, और रीस टॉपली भी हैं, लोकी फर्गसन को खैर खैर शायद मौका ना मिले, पर ये भी आप देख सकते हैं शायद एक फॉरेन प्लेयर इनको ले आए, थोड़ा एंगल बदलने कुछ।
हो सकता है, बट मुझे लगा अभी सिर्फ दो ही Match तो है, मतलब बहुत हार्श हो गया आपकी, ये कह रहे रजत पाटीदार, आप कह रहे हो कि जोसेफ को बाहर, दो Match में फिफ्टी फिफ्टी, एक जीते एक हारे हैं, तो मेरे ख्याल से और इंतज़ार किया जा सकता है, क्योंकि जब दूसरे के घर में जाएं खेलने तो वहाँ पर आप चेंजेस कर सकते हो कि अकॉर्डिंग टू द विकेट.
या हम्म
यहाँ पर तो मेरे ख्याल से अभी मुझे लगता नहीं कोई चेंज करना चाहिए, बाकी RCB है, कुछ भी कर सकती है।
दैट्स ट्रू. और दूसरी तरफ नाइट राइडर्स की टीम पर एक नज़र डालते हैं और देखें कि यहां पर क्या कोई बदलाव हो सकता है या नहीं। बताइए मनोज।
आ, ऐसा लग रहा है कि वेंकटेश अय्यर अगर बदलाव करे तो करेंगे, लेकिन वही है बात फिर, क्योंकि लास्ट Match ये भी जीते थे। मनीष पांडे अभी बैठे हुए हैं, मनीष पांडे अभी प्रैक्टिस गेम ईडन गार्डन में हुई थी, आने से पहले पता लगा बहुत अच्छी पारी खेली थी, और गौतम गंभीर इनको आत्मविश्वास जगाया है इनके अंदर, वापस लेके आए हैं, आ, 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 थे नहीं अच्छे फॉर्म में, बस वही बदलाव लग रही है मुझे, क्योंकि बाकी बॉलिंग तो आप देख ही रहे हैं कि अच्छी है इनकी।
या एडवांटेज किस टीम को देंगे आप?
देखिए RCB घर पे खेल रही है, घर पे अच्छा खेलती है वो, तो मेरे हिसाब से तो RCB को एडवांटेज है।
या हम्म
के के आर को दूंगा मैं, क्योंकि
ओके,
मैं कोलकाता से आता हूँ।
<laughs>
और कल जा भी रहे हैं उधर।
मेरी यही लाइन मेरी यही लाइन थी, मेरी यही लाइन थी।
जा भी कोलकाता।
यहाँ पे टीम एफर्ट है, टीम एफर्ट। आपने शुरू किया, उन्होंने खत्म कर दिया।
बाजी समझते हैं मेरे दिल की बात।
क्योंकि cricket में नॉर्मली वीरू शुरू करते थे और मनोज खत्म करते थे, यहाँ शो में कभी कभी उल्टा हो जाता है। यहाँ पर ओपनिंग कॉम्बिनेशन मेरा फेवरेट सवाल है कोलकाता के बारे में। ओपनिंग कॉम्बिनेशन क्या देखते हैं आप कल उनके लिए?
देखिए, मेरे ख्याल से सुनील नारायण को पीछे की तरफ ही रखे तो बेहतर है, क्योंकि आप नहीं चाहोगे कि आपकी शुरुआती ओवर में ही एक विकेट गिर जाए, क्योंकि विकेट गिरी तो फिर दबाव थोड़ी पड़ती है थर्ड जो आते हैं।
yeah.
मेरे ख्याल से अगर आपको भेजना ही है तो वेंकटेश को ही भेज दो और इनको पीछे ही रखो, पीछे जाके एक दो हिट लगा देंगे, जब बॉल हिलेगी नहीं, थोड़ी पुरानी हो जाएगी, तो वहाँ मेरे हिसाब से ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। तो वेंकटेश अय्यर और अपना जो बैटिंग कर रहे हैं फिल सॉल्ट, जिस तरह से नमक लगा लगा के मार्को यानसन को मारे हैं लास्ट Match में, बहुत कमाल की पारी खेली है। तो उन ये लेफ्ट हैंड राइट हैंड दोनों बनता है।
एक मैं जानता हूं एक इंसान एक पर्टिकुलर सपना देख रहा है। यश दयाल कह रहे हैं कि रिंकू सिंह को मैं यॉर्कर डालूं और क्लीन बोल्ड कर दूं।
हाँ।
हैं?
पॉसिबिलिटी है, चौबीस बॉल हैं, चौबीस बॉलों में कितनी बॉलें रिंकू सिंह उनको इस बार खेलेंगे उस पर निर्भर करता है।
हाँ।
ये तो ये तो ये तो होता
पर हो अगर ऐसा तो मतलब मेरे को रिंकू की बैटिंग देख के बड़ा मजा आता है, पर कभी कभी आप कहते हैं ना कि चलिए कहीं एक ड्रामा करने के लिए ये भी अगर हो जाए तो मजा आ जाए।
एकदम एकदम आप सही नर्व पे हाथ रखे।
या,
अभी इसके पास एक एकदम सुनहरा मौका है दयाल के पास कि भाई मुझे तो तूने फेमस कर ही दिया था, <laughs> अब मेरी बारी है, कल मौका है तुझे मैं डंडा उड़ाऊंगा।
या, हाँ।
या तो आउट करे भाई, तब देखने को हंड्रेड परसेंट मिलेगी एक अच्छी सेलिब्रेशन दयाल की तरफ से, अगर आउट कर पाए तो रिंकू को।
Player to watch out for?
Rinku और यश दयाल
नहीं, ये
अलग अलग टीमों में है ना, तो एक RCB का और एक कोलकाता का।
तो भी सही बात है, अच्छा कह दिया, ठीक है, डन, बिल्कुल अच्छे चुने।
वैसे भी मुझे एक एक ही चुनना है। <laughs>
हम कह रहे थे कि उन दोनों में से एक होगा, इन्होंने दोनों ही चुन लिए। चलो ठीक है, बढ़िया। आप क्या कहते हो?
मेरे केकेआर से एंड्रे रसल और अपने RCB से Virat Kohli.
आसान है ये तो, इसमें मुश्किल क्या है,
यार ये आसानी वाला पकड़ता हूँ बाजी,
इसमें कोई मुश्किल नहीं है।
आसान वाला
या, और एक और बात जो है, इनफैक्ट जो इंटरेस्टिंग बैटल होगा, विराट वर्सेस स्पिन, और तगड़े स्पिनर हैं नाइट राइडर में। ये एक और बैटल है जो मैं देखना चाहता हूं,
मैं भी देखना चाहता हूँ आपके साथ, मैं भी देखना।
क्योंकि बेस्ट स्पिन जो, is it is it fair to say कि जो बेस्ट स्पिन अटैक है इस टूर्नामेंट में इसी टीम के पास है?
डिपेंड करती है कौन से पिच पे गेम हो रही है। अगर थोड़ी सी हेल्प मिले स्पिनर्स को तो ये खतरनाक और बेस्ट आपके बातों से एकदम मैं सहमत हूँ।
ओके,
लेकिन यहाँ विकेट बहुत अच्छी चलती है, अगर ग्रिप नहीं हुई तो पिटाई भी उतनी लगती है।
या
और Virat Kohli की आंकड़े बाएं हाथ के स्पिनर के विरुद्ध बहुत ख़राब है, मतलब कंपेयर टू बाकी स्पिनर्स। तो कहीं ना कहीं ये कॉन्टेस्ट है देखने लायक। और विराट हमेशा चाहते हैं कि कोई भी ऑपोजिशन का बेस्ट बॉलर हो ना, उसी को टारगेट करते हैं।
या।
और ये मैं जानता हूँ क्योंकि एक बार मैं बातचीत कर रहा था उनसे तो वो मुझे यही बता रहा था कि ऑपोजिशन का जो बेस्ट बॉलर है मैं उसी को टारगेट करता हूँ मारने के लिए। तो ये सोच है वो एक वर्ल्ड क्लास प्लेयर की।
भाई इसीलिए तो वो बेस्ट हैं। हाँ। बेस्ट को मार के ही आप बेस्ट बनते हैं। हमारे सामने भी एक बैठे हैं जिन्होंने बेस्ट को मार के ही बेस्ट बने हैं।
बट मैं टीनो बेस्ट को नहीं मार पाया यार।
<laughs> तीनों बेस्ट, जैसे हम तीन, तीनों बेस्ट। अब तीनों के गुड नाइट का टाइम हो गया तो हम लोग निकलते हैं यहाँ से। आज क्या है ना कि आज, अच्छा by the way number of sixes भी मैक्सिमम आज ही लगे हैं, बड़े रिकॉर्ड टूटे हैं आज।
भूल गए थे ना आप, जाते जाते याद आया।
अड़तीस जाते याद है क्योंकि नहीं, क्योंकि मुझे ना लगा कि मेरी गर्दन में क्यों दर्द हो रहा है, कि इसीलिए ओ ओ हमारा थ्री डी टीवी है ना, तो उसमें ऐसे दिखता है।
ये तो छक्कों की बात पहले होनी चाहिए थी। ओ
ओ तो चलिए भाई, सारे रिकॉर्ड आज टूटे टूटे हैं, आपने पढ़ ही लिए होंगे सोशल मीडिया पे कितने हैं। मैं अभी शुरू करूंगा तो फिर कल हो जाएगा, तो इसलिए मैं यहीं पे अब अपनी दुकान शटर बंद करता हूँ और आपसे हम मिलेंगे परसों, परसों शाम को हिंदी के शो पे। कल इंग्लिश का शो है, तो अगर आपने आज और कल के बीच में इंग्लिश सीख ली और उसका लुत्फ उठाना चाहते हैं तो कल शाम को सात बजे आप आ सकते हैं Cricbuzz live only in the English. मैं भी सीख के कल वापस आऊंगा इंग्लिश के शो में और फिर परसों आऊंगा हिंदी के शो में। मेरे साथ भी काफी अप डाउन 140 120 वाली बॉल डाल जा, डाली जा रही है यहाँ पे। तो आ, शुक्रिया Virender Sehwag और Manoj Tiwary का। Thank you boys, thank you very much, thank you.
Ram Ram.
कल काम है, कल
आपने देखा ये, आपने
राम
काम है।
देखा ना क्या किया इन्होंने?
राम राम।
नहीं, इन्होंने ये पॉलिटिशियन वाला, कल इनको ये करना है।
ओ
अगर आप कल कोलकाता में हो तो नेताजी होंगे वहां पे, कहीं ना कहीं वोट मांगते, तो इनको हेलो जरूर बोलिएगा।
रोड पे मिल जाएंगे कहीं ना कहीं।
हम आपसे हेलो बोलेंगे कल शाम को सात बजे Cricbuzz Live पे। मैं हूं Gaurav Kapur. अभी हेलो नहीं, अभी बाय बाय बोल रहे हैं। टाटा IPL.
कृपया लक्ष द्या। जयपुर वाया कोटा कृपया ध्यान आपो अहमदाबाद।
दिल्ली में आपका स्वागत।
Lucknow Junction.
ನಿಲ್ದಾಣದ ಕಡೆಗೆ ಹೊರಟಿರುವ ರೈಲು Hyderabad superfast express.
পরবর্তী স্টেশন নেতাজি ভবন।